Students, इस वीडियो में मैं आपको prefixes और suffixes की help से आपकी vocabulary को increase करने की कोशिश करूँगा prefixes वो शब्दांश होते हैं या syllable होते हैं जो किसी भी word के पहले लगाये जाते हैं और suffixes वो शब्दांश होते हैं या syllables होते हैं जो किसी भी word के बाद में लगाये जाते हैं So students, now we have another prefix which is UN, UN has the different meaning, UN का मतलब होता है किसी चीज के विरुद काम करना, मतलब अपोजिट काम करना, उल्टा काम करना, ठीक है, अगर जैसे कोई ही चीज टाय है, टाय मतलब आप समझते है, टाय मतलब बंधा हुआ, तो उसको अगर हम अन टाय कर देंगे तो वो खुल सबज माय, तो UN का मतलब उल्टा काम, ठीक है, एक्सेम्पल से आपको जादा क्लियर होगा, UNBIND, BIND मतलब होता बांदना, UNBIND मतलब खोल देना, तो मेरे हाथ खोल दो, UNBIND, MY HANDS, NEXT, UNBUTTON, UN का मतलब क्या होता है, UN का मतलब होता है, उल्टा काम करना, बटन मतलब बटन लग इपनी शर्ट के बटन खोलो, UNBUTTON, YOUR SHIRT, NEXT, UN CORK, कॉर्क आप जानते है, कुछ शीशी होती है, उनके उपर कॉर्क लगी होती है, डाट लगी होती है, ठीक है, रबड की, तो अगर हमें वो डाट खोल ली है, तो हम क्या बोलेंगे, UN CORK, THIS BOTTLE, NEXT, BURDEN, BURDEN मतलब बोज, और UN UNBURDEN, बोज कम करना, तो YOU SHOULD UNBURDEN YOURSELF, तुमें अपना खुद का बोज कम करना होगा, IT MEANS, आपने जो टेंशन से ले रखी हैं अपने माइंड में, उसको UNBURDEN करना होगा, मतलब उसका बोज कम करना होगा, NEXT, UNCLOTH, UNCLOTH मतलब, या UNDRESS, DRESS भी कभी कभी उस होता है, UNCLOTH या UNDRESS same meaning है, वस्तुलतान, DRESS मतलब कपड़े, पुशाक और क्लोथ मतलब भी कपड़े होता है, तो UNCLOTH YOURSELF, अपने कपड़े उतारो, UNCLOTH YOURSELF, या UNDRESS YOURSELF, NEXT IS, UNCOVER, UN मतलब, उल्टा करना, cover मतलब, cover मतलब, cover मतलब, ढखना, किसी चीच को ढखना, UNCOVER मतलब, उसको ढखना, उस table, इस table पर से cover हटा दो, तो UNCOVER this table, ठीक है, NEXT, UNLOAD, लोड मतलब, समान होता ना कि लोड हो रहा है, तो उस लोड को कम कर देना, तो UNLOAD हो गया, तो UNLOAD THIS TRUCK, इस ट्रक का माल उतारो, UNLOAD THIS TRUCK, NEXT, UNFOLD, फोल्ट मतलब मतलब मोड़ोना, अगर कोई चीज मुडी है, तो उसे UNFOLD IT, किसे बोलेंगे, UNFOLD, इस पेपर, इस पेपर को खोल दो, and the last, UNVEAL, UNVEAL मतलब पड़ा हटाना, right, so UNVEAL the curtain please, right, so student, I hope you have got the meaning of UN,